I am Neha and welcome back to my channel. I am here with a new topic, so let's begin. तो आज का हमारा टॉपिक है Types of intelligence scales. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे बहुत सारे वैसे स्केल्स और टेस्ट होते हैं इंटेलिजेंस के मेजरमेंट के लिए, बट हमारी बुक में तीन ही दिया हुआ है और इस टॉपिक में हम Stanford-Binet test के बारे में डिस्कस करेंगे। तो Stanford-Binet test जो था वो टर्मन ने रिवाइज़ किया था इन 1937 में with the help of Maud Merrill के साथ। इसको जब रिवाइज़ किया गया था तो इसके, इसमें टू अल्टरनेट फॉर्म्स दिए गए थे, एक एल फॉर्म था और एक एम फॉर्म था। एल फॉर्म का था लुइस, लुइस टर्मन इनका फुल नेम था और इन्हीं के नाम एल इनके नाम पे लिया गया था और मॉड एंड मेरिल का नाम से एम लिया गया था और इन दोनों फॉर्म में 129 आइटम्स को ऐड किया गया था। थर्ड रिवीजन हुआ 1960 में जब टर्मन की डेथ हो गई, इसको मेरिल ने ही किया था और इस स्केल में इन्होंने डेविएशन Intelligence Quotient को की हेल्प से नॉर्मेटिव मीन को दिया था, जिसमें 100 मीन 100 था, स्टैंडर्ड डेविएशन 16 था। इस वर्जन में इन्होंने 122 आइटम्स को ऐड किया, पहले 129 था, उसमें कुछ आइटम्स को और भी ऐड किया जो पहले थे। तो चलिए देखते हैं। तो फिर इनका जो थर्ड रिवीजन के बाद फोर्थ रिवीजन भी हुआ, फोर्थ रिवीजन के बाद फिर फिफ्थ हुआ, जो आज भी हम उसको यूज़ कर रहे हैं। तो जो फोर्थ फिफ्थ रिवीजन हुआ था वो बेसिकली उसमें कुछ स्ट्रिक्टली कुछ रूल्स रेगुलेशन भी ऐड किए गए थे और वो ऐड हुए थे कैटल हॉर्न कैरल, जो सी एच सी के नाम से भी जाना जाता है, इनकी कॉग्निटिव थ्योरी थी, उन्हीं के बेस पर थोड़े से इसमें कुछ चीज़ें ऐड की गई थी, <clears throat> जिसमें इन्होंने कुछ मेजरमेंट के लिए कुछ फैक्टर्स को ऐड किया था, जिसमें था fluid reasoning, knowledge, quantitative reasoning, visual spatial processing and working memory. तो ये जो इन्होंने जो फैक्टर्स दिए थे इसको इन्होंने non verbal and verbal दोनों पार्ट्स में डिवाइड किया था। वर्बल की मीन्स जानते हो आपकी जो बोल सकते हैं, जो लैंग्वेज को समझ सकते हैं, जिस लैंग्वेज में वो टेस्ट है उसके लिए वर्बल होता है, और जो डीफ एंड डम हो, डम होते हैं और जो लैंग्वेजेस नहीं समझ पाते हैं जिस लैंग्वेज में वो टेस्ट है उसके लिए क्या होता है, nonverbal test होता है। तो चलिए जान लेते हैं कि इन्होंने जो फैक्टर्स दिए थे वो क्या थे और उसमें उन्होंने क्या ऐड किया था। तो जो फैक्टर्स था Fluid Reasoning, Fluid Reasoning का मतलब क्रिएटिव वर्क, समथिंग क्रिएटिव। तो जो नॉन वर्बल में था इन्होंने ऐड किया था कि फिगरल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना, कुछ सीक्वेंसेस या फिगरल प्रॉब्लम्स दे दी जाती थी, वो किसी से भी रिलेटेड हो सकती थी, जियोमेट्री से हो सकती थी, मैथ्स रिलेटेड हो सकती थी। कुछ सीक्वेंसेस में दे दिया जाता था और एक सीक्वेंस उसका मिस रहता था जिसको हमें ऐड करना होता था। ये नॉन वर्बल में आता है। वर्बल में क्या होता था, इसमें कुछ नेक्स्ट है Fluid Reasoning. Fluid Reasoning में नॉन वर्बल में देखते हैं जो एक्टिविटी है वो ऑब्जेक्ट सीरीज और मैट्रिक्स मीन्स सीक्वेंस सीक्वेंस में कुछ चीज़ें आपको दे दी जाएंगी जो नंबर से भी रिलेटेड हो सकती हैं, मैथमेटिक्स से भी रिलेटेड होती हैं, और उसको फिर आपको उसमें उसको आइडेंटिफाई करना होगा, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। ये आएगा नॉन वर्बल में। फिर वर्बल में क्या होगा, कुछ एना एनालॉजी मीन्स की जो डायग्राम होते हैं, चार पांच डायग्राम दे दिए जाते हैं ऐसे बॉक्सेस में, और फिर चार पांच बॉक्सेस नीचे दे दिए जाते हैं। उसके ऑप्शन में एक मिसिंग होता है जिससे आपको उसको राइट वाले को यहाँ पर ऐड करना होता है। तो ये आता है हमारा वर्बल में। अब Knowledge में आता है, Knowledge में जो Knowledge किस तरीके से हम पिक्चर से, सिग्नल से और कॉन किसी चीज़ से, ऑब्जेक्ट से हम किस तरीके से अपने Knowledge को परसीव करते हैं उसको test किया जाता है। बेसिकली हम क्या एक्शन कर रहे हैं, कुछ ऐसी चीज़ें उसमें ऐड की जाती हैं। ये हमारा नॉन वर्बल में आ जाता है। अब वर्बल में क्या होता है कि जो कुछ वर्ड और concept of languages, difficult words दिए जाते हैं जिसको आइडेंटिफाई करना होता है। नेक्स्ट है Quantitative Reasoning. Quantitative Reasoning में आती है कि कुछ mathematical, difficult pre mathematical, arithmetical, algebraic और फंक्शनल कॉन्सेप्ट दे दिए जाते हैं, उसको सॉल्व करना होता है। और नॉन वर्बल में और वर्बल में क्या होता है कि उसी जो मैथमेटिकल क्वेश्चंस जो होते हैं नॉन वर्बल में, उसी को थोड़ा डिफ़िकल्ट लेवल पे वो टास्क दिए जाते हैं और उसमें वर्ड प्रॉब्लम्स भी ऐड कर दी जाती है, काउंटिंग ऐड कर जा कर दी जाती है, उसके न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट्स को और ऐड करके डिफ़िकल्ट बना दिया जाता है जिसको इसमें ऐड किया गया है। और Visual-Spatial Processing में क्या किया जाता है, इसमें पजल से रिलेटेड कुछ पिक्चर्स, मूविंग कुछ प्लास्टिक पीसेस दे दिए जाते हैं प्लेसेस पे, उसको फिगरल प्रॉब्लम्स को रिसॉल्व किया जाता है, वो हमारे Visual-Spatial Processing में आता है नॉन वर्बल में। और वर्बल में क्या होता है, वर्बल में होता है कि हम पोजीशन एंड डायरेक्शन मीन्स कि दो डायग्राम दे दिए जाते हैं और एक डायग्राम में तो पूरा डिटेल्स दिया रहता है बट दूसरे डायग्राम में आपको पूरी डिटेल्स मेंशन नहीं होती है। उसमें बताया जाता है कि पहले डायग्राम में कौन सी चीज़ किस पोजीशन में या किस डायरेक्शन में है, वो चीज़ें इस पिक्चर्स में ऐड होती हैं। नेक्स्ट है Working Memory. Working Memory से आप समझ गए होंगे शॉर्ट टर्म मेमोरी। तो शॉर्ट टर्म मेमोरी में आ, कुछ सीक्वेंसेस आपको दे दिए जाते हैं, कुछ ब्लॉक्स दे दिए जाएंगे या फिर कुछ ऐसी चीज़ें दे दी जाएंगी, वो एक सीक्वेंस में आपको रखे रहेंगे। और फिर जैसे ये हो गया चार ठीक है, चार रखे रहेंगे और फिर इसको आप, आपको एक बार शो कर दिया जाएगा कि ये ब्लॉक्स रखे हुए हैं और फिर इसको इधर से उधर एक दो बॉक्स कर दिए जाएंगे। फिर आफ्टर सम टाइम आपको उसको उसी सीक्वेंस में रखना होता है। तो इसे ये जाना जाता है कि आपकी ब्रेन में, आपकी जो शॉर्ट टर्म मेमोरी में है, उसमें कितनी देर तक ये जो प्रोसेस है, ये इंफॉर्मेशन वो स्टोर हो सकती है। अब मेमोरी ऑफ सेंटेंसेस, जैसे इसमें ब्लॉक्स दे दिए जाते हैं और वर्बल में क्या दे दिया जाता है, सेंटेंसेस और लास्ट वर्ड, ऐसे कुछ वर्ड्स दे दिए जाएंगे, बट पूछा जाएगा लास्ट वर्ड बताओ। तो इस टाइप के कुछ वर्ड से रिलेटेड, लेटर से रिलेटेड वर्बल में दे दिए जाते हैं। तो ये थे इनके पांच जो डोमेन्स इन्होंने दिए थे नॉन वर्बल और वर्बल के। अब चलिए जान लेते हैं कि इसकी स्कोरिंग और इंटरप्रिटेशन कैसे होता है। स्कोरिंग एक तो हैंड स्कोर होता है और एक स्कोरिंग आप सॉफ्टवेयर के थ्रू भी कर सकते हो। जैसे आपका मीन पता चल गया, एसडी पता चल गया, आप उस सॉफ्टवेयर में अपना मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन डालेंगे तो आपकी स्कोरिंग बिना कुछ किए बिल्कुल फाइंड आउट हो जाएगी। बट हैंड स्कोर जो होता है वो खुद करना पड़ता है। इसमें क्या होता है कि जैसे यहाँ पे हमें नॉन वर्बल और वर्बल दो डोमेन्स दिए हुए थे जिसमें पाँच पाँच सब टेस्ट थे, ठीक है। अब इन क्या करेंगे, इन पाँच पाँच टेस्ट को अलग अलग फाइंड आउट करेंगे, अलग अलग इनके रिजल्ट जो भी आएंगे, मार्क्स जो भी आएंगे उसको फाइंड आउट करेंगे। फिर उसके बाद जब एक एक कर लेंगे तो फिर इसके साथ एक ग्रुप के नॉन वर्बल के एक ग्रुप का और वर्बल के एक ग्रुप का अलग अलग कर लिया जाता है। फिर उसके बाद फिर इन दोनों पार्ट्स को उसको क्या क्या किया जाता है, रिज़ल्ट को फाइंड आउट किया जाता है। तो ये था स्टैनफोर्ड बीनेट के टेस्ट के बारे में। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर इसको अच्छे से स्टडी कीजिएगा और एग्ज़ाम टाइम में ये जो टेबल है ना, अगर इस, इसको मेंशन करेंगे तो बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो चलिए फिर घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, सीखते रहिए, मेरी वीडियोस को देखते रहिए। Thanks for watching.